शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें जिसने हमारी कोद उजार दी उस बाप के बेटी को हम हमारे घर की बहु नहीं बनाएंगे देखिया ममा जी तुराने खाओ कुरेट में से कुछ फैदा नहीं होगा आप ही को तक्लीप होगी आपको नहीं मिलेगी शुकर मनाओ हमारे पोटे ने तुम्हारे घर से अर्थी नहीं उठाई इसका मतलब यह तो नहीं है के वो तुम्हारे घर से डोली लेके आए देखिये देखिया आप इंखार मत कीजिए बाबा नहीं हमने आपसे पहले ही कहा था चलिए आप चले जाओ बढ़के ठाकुर कहीं ऐसा नहों के हम बदला लेने पर उतार हो चाहें तुम्हारी बेटी इस घर की डेली नहीं लांगेगी अम्मा अब तो चुपो जाओ चुप करो चुपकी सिर्फ तुम्हारी वज़े से हमारी उस गर से निष्चेदारी हुई झाल करो चाहें मातरानी, ये इतनी तेज हवा? सब ठीक हो, मातरानी, सब ठीक हो. कि ये लो, मम्मी, खाओ, विक्तम करो मैं, और धरकारी भी खाओ ना? आपको बत पसंद है ना? खास आपके लिए बनवा कर ला है. अज जो कुछ भी हुआ, सब कुछ आपके बज़े से हुआ. अबना आप तक तो शिवानिश का टीका भी हो चुका होता. ममी, अब अब आगे का क्या? आगे? बर्बादी. शवनी की बर्बादी. वो कभी नहीं आएगी इस घर में. कट ही नहीं. लड़कियों के कोई कभी है क्या? एक ढूंडेंगे तो सौ मिलेगी. हमारे नजर में एक लड़की है. समीत्रा की पोती ब्याह के लायक भी है और हमारे घर के लिए अच्छी भी है. पस हमें उसी से तुम्हारा रिष्टा करवाना है. अम्मा, हम नहीं करेंगा उस से शादी. का है? बोलो तो. जब शवनी का रिष्टा लेकर बढ़के ठाकुर आये थे, तब तो तुम तीका करवाने के लिए लपक गये थे? अब क्या हुआ? उसी हत्यारे के बेटी से शादी करोगे तुम? कान खोल कर सुन लो, ब्याह वहीं होगा जहां हम चाहेंगे. अब करके अभी सुमीत्रा से क्या है देते? अम्मा! दब्रावत! बहुत बढ़िया घराने में दिष्टा करवा रहे है तुम्हारा? कल शाम को भावर भी पढ़वा देंगे? अम्मा, हाई बास सुनिये! तु छुपकर! अम्मा, हाई बास सुनिये! अम्मा, फोन रखे, फोन रखे, अम्मा! हम नहीं करेंगे इसादी और आपको श्रफनी से परेशानी है ना तो ठीक है हम उससे भी नहीं करेंगे, आप खुश! अम्मा, अम्मा, शिपो सही कह रहा है आपकर उसका मन ही राजी नहीं है तो हम ऐसा कैसे कर सकते? तु छुप बेटो! अशिपो, हमारी बात सुनो, हम हमारे चुटकन की गसम खाते हैं अगर चुवीच घंटों में तुम्हें सादी नहीं की तो हम अन्न और चल दोनों ग्रांड नहीं करेंगे अब मान जाएंगे हमने कह दिया मतलब कह दिया हम चल ग्रांड नहीं करेंगे श्रवनी हमें माफ कर दो हमने बहुत कोसिश की लेकिन लेकिन उसकी तादी नहीं माने जो हुआ वो ठीक हुआ परना तुम्हारी जंदगी नर्ख से कम नहीं होती है तुम समझती क्यों नहीं हो श्रवनी वो लड़का तुम्हारे लिए ठीक है ही नहीं अरे कहा तुम और कहा वो मैं याद है उसमें किस तरीके से तुमसे शादी की थी कोई भी शरीव घर का लड़का कैसे करेगा बताओ वो तो उसकी अंतरात्मा जाग गई थी इसलिए उसने अपना मन बदल दिया अब क्या सारी जिंदगी तुम उसके अंतरात्मा के जागने का इंतजार करती रहोगी भाईया बिलकुल सही कहें कब तक यह पकर के बैठी रहोगी तुमारा सपना तो कुछ और है ना? तुमारा सपना तो डॉक्टर बनने का है ना? क्या बेकार के लोगों से उमीद लगाई बैठी हो? चलो, हटो, हमें बुझाने दो स्वीटी, रुगो बुझाने दो, हमें तो यह दिया बुझा के रहेंगे स्वीटी सही का तुमने हमारा सपना है डॉक्टर बनने का और एक दिन बनने के भी सरू चांदी हो जब सारे इलाज बेकार हो जाए जब कोई दवा या इलाज काम नहीं आता है तो डॉक्टर क्या कहते है? उमीद नहीं आने जाए उसी तरह हमारे हाथ के डॉल किसके साथ बंदी और किसके साथ नहीं वो तो मातरानी बताएगी मासूम श्रवनी का होसलों भरा सफर देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाएए शिमारू उमंग प्रत करते हैं झाल